Hello to all my viewers, welcome to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 2.5। पिछली वीडियो में हमने 2.5 के उदाहरणों कर लिए थे। आज हम इस प्रश्नावली के जो क्वेश्चन है वो करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमें दे रखा है एक्स बटे दो माइनस एक बटे पाँच बराबर एक्स बटे तीन प्लस एक बटे चार। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सॉल्व करते हैं? सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो x वाली टर्म है उनको एक तरफ ले जाएंगे और जो x के अलावा है उनको एक तरफ रख लेंगे। तो यहाँ x बटे दो लिख लिया हमने। ये जो एक बटे पाँच है इसको हम दाईं तरफ ले जाएंगे और इस तरफ जो x वाली वैल्यू है उसको हम बाईं तरफ ले आएंगे। तो यहाँ प्लस में थी, इधर आके माइनस की x बटे तीन बराबर एक बटे चार और यहाँ जो एक बटे पाँच था वो इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब हम लेंगे एलसीएम। तीन और दो का एलसीएम तीन दूनी छः आ जाएगा। यहाँ जब दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, दो तिया छः, तीन गुणा में x माइनस तीन भाग देंगे कितना आ जाएगा, दो, और फिर इस दो की ऊपर वाली संख्या के साथ क्या करते हैं हम, गुणा करते हैं, बराबर। सेम इसी तरह इधर भी एलसीएम लेंगे, क्या एलसीएम आ जाएगा, चार पंचे बीस आ जाएगा हमारे पास। इस चार को बीस से भाग देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पाँच, पाँच की एक के साथ गुणा, जो ऊपर वाली संख्या लिखी, जो नीचे वाली संख्या होती है उसके साथ पहले क्या करते हैं, भाग देते हैं, और जो संख्या आती है उसकी, जो संख्या हमें प्राप्त होती है उसका हम ऊपर वाली संख्या के साथ क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। प्लस अगर आपको एलसीएम ना लेना आ रहा हो तो मैंने एक वीडियो स्पेशल एलसीएम निकालने पर भी बताई है कि किस प्रकार से हम कोई संख्याएं हैं उनका एलसीएम निकाल सकते हैं। मैं वो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट अभी बात करते हैं आगे। पाँच को जब भाग देंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, चार, और उस चार का गुणा होगा एक के साथ। ठीक है, अब ये तीन का x के साथ गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, तीन एक्स माइनस दो एक्स बटे छः बराबर पाँच प्लस चार बटे बीस, ये आ गया हमारे पास। अब क्या करेंगे आगे, तीन में से एक गया, कितना बच गया, एक बटे छः बराबर पाँच और चार कितने हो गए हमारे पास, नौ बटे बीस, ये आ गया। अब हमें मान किसका निकालना होता है, यहाँ से हमें मान निकालना होता है x का। तो x ही रहना चाहिए, एक तरफ क्या रहना चाहिए, सिर्फ x। x के अलावा जो भी रकम होती है उसको हम किस तरफ, दूसरी तरफ ले जाते हैं। तो यहाँ नौ बटे बीस पहले का था, ठीक है, और यहाँ भाग में इस तरफ क्या है? छः, तो यहाँ भाग में है तो इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा? गुणा में। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब इसको काट के देखेंगे जितना कट रहा है। दो के पहाड़े से कट रहा है, दो तिया छः और दो धाया बीस। ठीक है, तो x का मान हमारे पास क्या आ गया? नौ तिया सत्ताईस बटे दस। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें दे रखा है एन में इक्वेशन दे रखी है हमें। ठीक है, तो सेम वही काम करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबको जो अब इन क्वेश्चन में पीछे वाले क्वेश्चन में हमें दे रखा था x, इसमें दे रखा है हमें n। तो इसमें क्या करेंगे, जो n वाली वैल्यू है उनको एक तरफ ले जाएंगे और जो n के अलावा है उसको दूसरी तरफ ले जाएंगे। अब हमें पहले से ही इसमें क्या दे रखी है, n में दे रखी है। ठीक है, एक काम तो हमारा इजी हो गया। उसके बाद में हमें अब क्या करना है, अब सेकंड नंबर जो काम होता है हमारा वो है एलसीएम लेना। तो अब हम एलसीएम लेंगे। भाग में क्या क्या है, दो, चार और छः, दो, चार और छः। एलसीएम लेंगे, दो से शुरू करेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः। फिर से दो करेंगे, दो एकम दो, दो एकम दो, तीन, तीन, एक, एक और एक। क्या आ जाएगा अब हमारे पास, तो एलसीएम हमारे पास आ गया दो दूनी चार और चार तिये बारह। एलसीएम क्या आ गया हमारे पास, बारह। दो से भाग देंगे क्या आ जाएगा, दो छीके बारह, छः गुणा में ऊपर वाली संख्या के साथ गुणा एन माइनस चार तिये बारह, तीन, तीन का गुणा किसके साथ होगा, ऊपर कौन है, तीन एन प्लस छः दूना बारह, दो आ गया, दो का गुणा किसके साथ होगा, ऊपर क्या लिखा है, पाँच एन बराबर में क्या है, इक्कीस। ठीक है, अब क्या करेंगे आगे, आगे इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ था बारह, छः की एन के साथ गुणा होगी, क्या आ गया हमारे पास, छः एन माइनस तीन तिया नौ एन प्लस पाँच दूना दस एन बराबर इक्कीस। अब दस और छः कितने हो गए, सोलह, सोलह में से नौ गए, सोलह में से नौ घटाएंगे तो हमारे पास सात एन, सात एन बच गया बटे बारह बराबर इक्कीस।
अब यहाँ से हमें मान निकालना है किसका, एन का। तो यानी कि इस तरफ क्या होना चाहिए, सिर्फ एन। एन के अलावा जो भी रकम है सात बटे बारह उसको हम दाईं तरफ ले जाएंगे। यहाँ है इक्कीस, जो बारह है इधर भाग में है, इधर आके क्या हो जाएगा, गुणा में। यहाँ सात किसके गुणा में था और इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में। तो सात तिया इक्कीस आ गया और यहाँ आ जाएगा एन का मान बारह तिये छत्तीस। इस तरह से एन का मान कितना आ गया हमारे पास, छत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में हमें दे रखा है एक्स प्लस सात माइनस आठ एक्स बटे तीन बराबर सत्रह बटे छः माइनस पाँच एक्स बटे दो। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन में इस तरह में क्या करते हैं, जो बटे वाली संख्या है ना उसको हटाते हैं। उसको हटाने के लिए हम दो चीज़ें कर सकते हैं। एक तो जो ये एलसीएम है वो ले सकते हैं, एक जो भी इन सारे में जो एलसीएम आएगा ना उस एलसीएम के साथ हम दोनों तरफ गुणा कर देते हैं। तो हम ये करेंगे कि जो एलसीएम आ रहा है तीन का, छः का और दो का, जो भी एलसीएम आ रहा है उसको हम दोनों तरफ क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो हमारे पास तीन, छः और दो का एलसीएम आ जाएगा छः, तीन, छः और दो। दो से शुरू करेंगे, दो तिया छः, दो एकम दो, तीन करेंगे, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन। हमारे पास एलसीएम क्या आ गया, तीन दूनी छः। तो छः का दोनों तरफ गुणा करेंगे, छः को गुणा करेंगे पहले इसके साथ, एक्स प्लस सात माइनस छः गुना आठ एक्स बटे तीन बराबर छः की गुणा इस दोनों तरफ होगी। पहले छः का इसके साथ गुणा कर दिया, फिर छः का यहाँ गुणा कर देंगे, छः आठ एक्स बटे तीन वैसे का वैसे बराबर छः गुणा में सत्रह बटे छः माइनस छः गुणा में पाँच एक्स बटे दो। ठीक है, अब क्या करेंगे हम, छः की अंदर गुणा करेंगे। छः को एक्स के साथ गुणा किया छः एक्स, छः का सात के साथ गुणा करिए छः सत्ते बयालीस माइनस, ये इसको सीधा काट सकते हैं तीन दूना छः। हमने छः के साथ गुणा क्यों किया, ताकि जो ये भाग वाली संख्याएं हैं ना तीन छः दो, ये क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए, हमारे पास सिर्फ गुणा में संख्याएं बन जाए, गुणा में समीकरण बन जाए, जिससे हम आसानी से x का मान निकाल सकें। ये तो वैसे का वैसे आ गया। अब ये जो भाग में तीन था ये ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि तीन को छः के साथ काट देंगे तो हमारे पास क्या आ गया, दो। दो का आठ के साथ गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो अठे सोलह एक्स बराबर। इसी तरह ये जो भाग में छः था ये गुणा में किया तो ये इसके साथ कट गया, इधर क्या आ गया सत्रह, और ये जो भाग में दो है इसको ये भी कट जाएगा, दो तिया छः, तो माइनस का माइनस आ गया, और तीन पंचे पंद्रह एक्स। ठीक है, अब हमारे पास सारी क्या बन गई, गुणा में समीकरण बन गई। अब हमारे पास भाग में कुछ भी नहीं है नीचे, तो अब हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। छः, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो x वाले मान हैं उनको एक तरफ ले जाएंगे, जो अचर है उनको एक तरफ ले जाएंगे। किस तरह से, छः एक्स में से माइनस का सोलह कितना बच गया हमारे पास, माइनस का दस एक्स प्लस बयालीस बराबर सत्रह माइनस में पंद्रह एक्स। अब क्या करेंगे, जो x वाले हैं उनको एक तरफ ले जाएंगे और जो बिना x वाले हैं उनको एक तरफ ले जाएंगे। तो बयालीस का बयालीस रखा हमने, जो ये सत्रह है इसको इधर ले आए, बराबर माइनस का पंद्रह एक्स और यहाँ जो माइनस का दस था ये इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का दस एक्स। तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया, बारह में से सात गए पाँच, और सॉरी बयालीस में से सत्रह गए कितने आ गए हमारे पास पाँच, और माइनस के पंद्रह और प्लस के दस कितने हो गए, माइनस के पाँच एक्स। तो यहाँ से हम किसका मान निकाल लेंगे, x का मान निकाल लेंगे। ये जो x है इसको इस तरफ पड़ा रहने दिया और ये पाँच के बटा में ले आए, तो यहाँ से x का मान क्या आ गया, माइनस का एक। इस तरह से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में सेम हमें वही भाग में दे रखी हैं ये संख्याएं तीन और पाँच, तो सेम वही चीज़ करेंगे, तीन और पाँच का एलसीएम लेंगे, जो हमारा एलसीएम आएगा उसको दोनों तरफ गुणा कर देंगे। किस लिए कि ये तीन और पाँच ये भाग वाली संख्याएं हैं वो ख़त्म हो जाए। तो तीन को तीन एकम तीन, पाँच, तीन पाँचे पंद्रह, पंद्रह एलसीएम आ गया। तो पंद्रह के साथ गुणा करेंगे, x माइनस पाँच बटे तीन बराबर, इधर भी पंद्रह के साथ गुणा करेंगे, x माइनस तीन बटे पाँच। तो यहाँ से अब ये तीन और पाँच दोनों को काटेंगे, इसको काटेंगे तो तीन पंजे पंद्रह, तो पाँच गुणा में x माइनस पाँच बराबर, इस पाँच को भी काट देंगे, तीन से कट जाएगा ये, पाँच तीय पंद्रह और x माइनस तीन ये आ गया हमारे पास। अब इस पाँच का अंदर गुणा करेंगे तो पाँच एक्स, पाँच को पाँच के साथ गुणा करेंगे तो पच्चीस बराबर तीन को x के साथ गुणा करेंगे तो तीन एक्स माइनस का माइनस तीन तिया नौ। <clears throat> अब क्या करेंगे, x वाली टर्म को एक साइड ले आएंगे, पाँच एक्स, ये तीन इसको बाईं तरफ लाएंगे, माइनस का तीन एक्स बराबर ये माइनस का पच्चीस है इसको इस तरफ ले जाएंगे और माइनस के नौ, यहाँ हमारे पास आ गया पाँच में से तीन गए दो एक्स और पच्चीस में से नौ गए हमारे पास क्या बच गए सोलह। यहाँ से x का मान निकाल लेंगे सोलह और ये दो गुणा में था इसलिए इधर भाग में चला जाए, तो यहाँ से x का मान हमारे पास क्या आ गया चार। ठीक है, इस तरह से ये क्वेश्चन भी कर लेंगे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पाँच की।
नेक्स्ट हमें दे रखा है क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में हमें क्या दे रखा है? टी में दे रखी है वैल्यू और एक ये अचर दे रखा है। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, जो टी वाली संख्या है उनको एक तरफ कर लेंगे और जो अचर है उसको एक तरफ कर देंगे। किस तरह से? तीन टी माइनस दो बटे चार माइनस दो टी प्लस तीन बटे तीन, और ये जो टी है इसको भी इस तरफ ले आएंगे ताकि सारे टी एक तरफ हो जाएं। इधर माइनस का इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस बराबर दो बटे तीन। अब अब क्या करेंगे, अब हम दूसरा काम करते थे कि जो चार और तीन और तीन इनका जो एलसीएम आएगा उसको दोनों तरफ क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो चार और तीन का एलसीएम क्या आएगा हमारे पास, बारह। बारह को हम इस तरफ गुणा कर देंगे और इस तरफ गुणा करेंगे। तो बारह को गुणा करेंगे तीन टी माइनस दो बटे चार माइनस इस तरफ भी इस इस संख्या के साथ भी गुणा करेंगे बारह का, दो टी प्लस तीन बटे तीन प्लस इस, इसके साथ भी बारह का गुणा करेंगे, बारह टी बराबर बारह गुणा दो बटे तीन। ठीक है, इस तरह से करेंगे। यहाँ भी बारह का गुणा होगा। अब क्या करेंगे, ये जो बटे वाली संख्या है इनको हटाएंगे। किस तरह से, काट के, चार तिया बारह, तो तीन गुणा में तीन टी माइनस दो, माइनस का माइनस उतार दिया। अब ये वाला तीन भी काट देंगे, तीन चौका बारह, तो यहाँ क्या आ गया चार, दो टी प्लस तीन प्लस में बारह टी बराबर, इस तीन को काट देंगे, तीन चौका बारह और चार दूना आठ। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस तीन का अंदर गुणा करेंगे, कितना आ गया नौ टी, तीन दूना माइनस का छः, इसी तरह यहाँ आ गया माइनस, इस चार का दो के साथ गुणा करेंगे कितने हो गए, चार दूना आठ टी। यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, माइनस और प्लस का गुणा होएगा तो क्या आ जाएगा माइनस। चार को तीन से गुणा करेंगे, चार तिया बारह प्लस बारह टी बराबर आठ। ठीक है, अब क्या करेंगे, जो टी वाली संख्या है उनको एक तरफ रख लेंगे और जो अचर है उनको इधर आठ वाली साइड ले जाएंगे। तो यहाँ नौ टी और ये बारह टी, नौ और बारह कितने हो गए हमारे पास इक्कीस, ये आ गए हमारे पास इक्कीस टी, और इक्कीस में से कितने घटाने हैं आठ टी, यहाँ माइनस का आठ टी लिखा हुआ है बराबर ये आठ। अचर संख्याएं कौन सी हैं, एक तो माइनस का छः, एक है माइनस का बारह, इसको दाईं तरफ ले जाएंगे, माइनस का छः इधर आके प्लस का और ये माइनस का बारह इस तरफ आके प्लस का हो गया।
अब हम क्या करेंगे, इस समीकरण को आगे सॉल्व करेंगे। तो ये हमारे पास लिखा हुआ इक्कीस माइनस आठ, इक्कीस माइनस आठ यानी कि हमारे पास आ गया तेरह, तेरह टी बराबर बारह और आठ कितने हो गए बीस, बीस और छः छब्बीस। तो यहाँ से हम मान निकालेंगे टी का छब्बीस और ये बटा में आ जाएगा तेरह, तो यहाँ से टी का मान क्या आ गया तेरह दूना छब्बीस, टी का मान हमारे पास आ गया दो। ठीक है, इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। क्वेश्चन नंबर छः में हमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर छः में भी सबसे पहला हमारा क्या स्टेप था कि जो इसमें दे रखा है एम में, किसमें दे रखा है एम में, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो एम वाली संख्याएं हैं उनको क्या कर लेंगे, एक तरफ कर लेंगे, सॉरी जो एम वाली संख्या है उनको एक तरफ कर लेंगे, जो एम के अलावा है उनको दूसरी तरफ ले जाएंगे। तो यहाँ लिखेंगे m minus m minus one बटे टू और ये वाला जो है इसको बाईं तरफ ले आएंगे। यहाँ माइनस का इधर आके क्या हो जाएगा प्लस एम माइनस दो बटे तीन और ये जो एक था वो इस तरफ ही पड़ा रहेगा। अब दूसरे नंबर दूसरा स्टेप हमारा क्या होता है, एलसीएम लेंगे और इस एलसीएम को दोनों तरफ गुणा कर देंगे। दो और तीन का एलसीएम क्या आएगा हमारे पास छः, छः का गुणा करेंगे m के साथ, m minus one बटे दो के साथ, m minus दो बटे तीन के साथ और इस एक के साथ। तो छः की m के साथ गुणा हुए छः एम माइनस छः एम माइनस एक बटे दो प्लस छः एम माइनस दो बटे तीन <coughs> सॉरी बराबर छः गुना में एक। अब क्या करेंगे, छः एम का छः एम लिख दिया, ये दो को काट देंगे, दो को छः से काटेंगे कितना आ जाएगा दो तिया छः माइनस का तीन गुणा में एम माइनस एक प्लस इसी तरह इस तीन को काटेंगे, तीन दूनी छः तो दो एम माइनस दो बराबर छः एकम छः। ठीक है, यहाँ तक समझ आया। उसके बाद में क्या लिखा, छः एम का छः एम लिख दिया। अब इस तीन के अंदर गुणा होगी तो तीन गुणा एम तीन एम माइनस का और ये भी माइनस का, माइनस की माइनस के साथ गुणा हो जाएगी क्या आ जाएगा प्लस, तीन की एक के साथ होगी तो क्या आ गया तीन प्लस दो की एम के साथ हुई दो एम, दो प्लस का है और माइनस का दो है, प्लस और माइनस की गुणा माइनस, दो दूनी चार बराबर छः।
ठीक है, अब m वाली टर्म है उनको एक तरफ रखेंगे और जो m के अलावा है उनको दाईं तरफ ले जाएंगे। तो प्लस के छः में से माइनस के तीन गए, कितने बच गए? माइनस के तीन, सॉरी प्लस के तीन, पहले प्लस वालों को जोड़ लेते हैं, ठीक है। छः और दो कितने हो गए हमारे पास? आठ। आठ में से तीन गए, कितने बच गए हमारे पास? पाँच। पाँच का एम आ गया बराबर छः। यहाँ क्या है हमारे पास? प्लस का तीन, इधर आके हो जाएगा माइनस का तीन, इधर क्या है माइनस का तीन, इस तरफ लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा? प्लस का चार। यहाँ आ गया पाँच एम बराबर छः और चार दस, दस में से तीन गया सात, तो m का मान हमारे पास क्या आ गया? सात बटे पाँच। ठीक है, ये हमारा आंसर आ जाएगा।